नमस्कार साथियों, स्वागत, वंदन, अभिनंदन। Raj led lcd में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, पूरी दुनिया में धूम मचाने के साथ और आप सबका स्नेह प्राप्त करने के बाद raj led lcd लाया है आपके लिए एक सुनहरा अवसर, जिसमें आप अपने आप को प्रूव करेंगे और led lcd में मास्टर बनेंगे। सीआरटी वाले भाइयों से हमारा विशेष अनुरोध है कि उनको सब कुछ आता है, सिर्फ बेसिक नॉलेज की उनको आवश्यकता है। इसलिए वह अपनी सीट बुक करा के हमारी हर एक तारीख को ट्रेनिंग चालू होती है, उसमें भाग लें और अपने आप को एक शानदार टेक्नीशियन बनाएं। क्योंकि दोस्तों, सीआरटी का ज़माना अब गया, अब आया है led lcd का ज़माना। हमारा विश्वास मानना कि जो आपने एलईडी में देखा है वह एक आपको डरावना सच बताया गया है, डरावना है, लेकिन हमारे द्वारा आप सीखेंगे तो सरलता से तीस दिन में आप पूरा काम सीख जाएंगे। तीनों का विवरण अब हम आगे अपना विवरण जो देंगे दोस्तों, वो देंगे हम आपको पूरी पावर सप्लाई का। तो पूरी पावर सप्लाई में अब हम सबको एक साथ जोड़ देते हैं। एक साथ जब हम जोड़ते हैं तो आगे निकलकर क्या आता है कि एक शानदार पावर सप्लाई देखने को हमें मिलती है। तो वह देखने से पहले हम इस क्लास को यहीं विराम देते हैं, क्यों कि अच्छी तरह से हमने आपको ईएमआई सर्किट समझाया, अच्छी तरीके से हमने स्विचिंग सर्किट समझाई और अच्छी तरीके से हमने आपको फीडबैक समझाया। लेकिन फीडबैक समझने का और अच्छा एक तरीका है, क्योंकि जब तक आप टीएल चार सौ इकतीस और ऑप्टो कपलर पीसी आठ सौ सत्रह को नहीं समझेंगे, पावर सप्लाई आपके दिमाग से बाहर रहेगी। इसलिए अब हम सेकंड पार्ट में आपको पावर सप्लाई का पूरा सर्किट अब आपको समझाएंगे, क्योंकि दोस्तों आपको एक एक पार्ट्स की जानकारी हमने जब दी तो अभी हमने इधर पीछे टीएल चार सौ इकतीस और पीसी आठ सौ सत्रह की कोई बात नहीं करी। क्यों नहीं करी? कि इसका एक क्लास है, इसका एक रीजन है कि ये बहुत ही, इसको फीडबैक कहते हैं, और ये फीडबैक हमें कहाँ कहाँ काम नहीं आएगा ये आप सोच भी नहीं सकते। इसका परिचय मैं आज आपको दे दूं कि पहला हमें जो फीडबैक काम आएगा वो आएगा हमारा Power supply, P F C power supply, दो में काम में आया। तीसरा काम में आएगा हमारा फीडबैक मदरबोर्ड। चौथा काम में आया हमारा बैकलाइट। पांचवा काम में आया हमारा पैनल। अरे ये क्या, ये तो सभी जगह फीडबैक काम कर रहा है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप पावर सप्लाई में कंप्लीट हो गए, पावर सप्लाई अगर आपके समझ में आ गया तो टोटल एलईडी एलसीडी नहीं, बहुत कुछ आप समझ जाएँगे। अगर आपने पावर सप्लाई के विषय में समझ लिया तो मैं ये मानता हूँ कि पूरा एलईडी एलसीडी आपने कंप्लीट कर लिया। उसकी वजह मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि उसकी वजह क्या है। कि देखिए दोस्तों, हमारा 220 वोल्ट एसी यहाँ से इन हुआ और यहाँ आउट क्या हो रहा है, 12 वोल्ट। तो ये क्या, कौन सा हमारा कन्वर्टर हुआ, किसको कन्वर्ट किया, क्या बोलेंगे, ज्यादा लेकर कम वोल्ट बनाना, ज्यादा लेकर कम वोल्ट बनाना, तो इसको क्या बोलेंगे, बक कन्वर्टर। क्या हुआ ये, बक कन्वर्टर। अब जो आगे हमें मिलेगा देखने को, जैसे कि बैकलाइट में जब हम पहुंचेंगे तो हमें क्या मिलेगा, 12 वोल्ट डीसी से 70 वोल्ट डीसी बनाना, यही है ना बैकलाइट का काम। तो ये क्या हुआ, बूस्ट कन्वर्टर, बक कन्वर्टर और बूस्ट कन्वर्टर, ये दो ही बातें अगर आपकी खोपड़ी में आ गई तो ये मान लेना कि एलईडी एलसीडी के मास्टर बनने से आपको कोई नहीं रोक पाएगा। और इलेक्ट्रॉनिक्स का तो एक फंडा है ना, या तो शॉर्टिंग या ओपन, ये दो ही चेक करना आ जा रहा है तो कमाल है। यहाँ क्या होगा, यहाँ क्या होगा, यहाँ क्या होगा, यहाँ क्या होगा। शॉर्टिंग, शॉर्टिंग हुई क्या, तो शॉर्टिंग चेक करो। ओपन हो गया तो ओपन चेक करो। यहाँ क्या हुआ, शॉर्ट हो गया, शॉर्टिंग चेक करो। यहाँ क्या हुआ, शॉर्टिंग चेक, शॉर्टिंग और ओपन ही तो चेक करना दोस्तों, इसी का नाम तो इलेक्ट्रॉनिक्स है। ज़्यादा दिमाग लगाने की इसमें ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा निगाह और दिल लगाने की ज़रूरत है। निगाह से देखो और दिल से पढ़ो, दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि डायग्राम ही हम आपको ऐसे देंगे कि आप एक बार निगाह भर के देख लेंगे, सर्किट दिमाग में आपके बिल्कुल छप जाएगा। तो एलईडी एलसीडी क्या है? Buck boost converter. अब लोग कहते हैं ये पावर सप्लाई, पूरी की पूरी पावर सप्लाई मैं आपको स्केलर पर बताऊंगा, पूरी की पूरी पावर सप्लाई मैं आपको बैकलाइट में दिखाऊंगा और पूरी की पूरी पावर सप्लाई मदरबोर्ड में दिखाऊंगा मैं आपको। जरा सी तो बात है, बस इसको समझना है आपको। और जिसने स्विचिंग क्रिया और फीडबैक को समझ लिया, क्यों पैनल में होता क्या है, पैनल में होता क्या है, पैनल को बहुत बड़ी बात बताते हैं लोग बाग, अरे साहब पैनल का काम बहुत है। क्यों है कि डॉक्टर जब तक आपको मरने की नहीं कहेगा नहीं, घर वाले पैसे थोड़ी देंगे। इसी तरह उन्होंने देख लिया कि जब तक पैनल में हम इनको डराएंगे नहीं, धमकाएंगे नहीं, अरे पैनल का काम, पैनल का ये, पैनल का वो, माइक लेके खड़े हैं, सेमिनार कर रहे हैं, तीन दिन में आ जाओ, चार दिन में सीख जाओ और घरे चले जाओ, कुछ नहीं हो रहा दोस्तों इससे, जब तक आपको बेसिक नॉलेज ना हो। और इसको समझना, फीडबैक को समझना बहुत जरूरी है। फीडबैक ये जरूरी नहीं कोई टी एल चार सौ इकतीस से ही बने या पी सी आठ सौ सत्रह ही लगी हो। टोटल फीडबैक का सिस्टम जब आपके दिमाग में हम समझाएंगे ना कल, तब पावर सप्लाई पूरा समझाएंगे और आप ये कहेंगे कि पैनल को हम सुधार लेंगे, ये गारंटी हमारी है। क्योंकि करंट बनाना एक अलग बात है, बना के स्थायी कांस्टेंट करना बहुत अलग बात है। करंट को स्थायी रखना यही तो है। पहले के ज़माने में हम बड़े-बड़े ट्रांसफार्मर, बड़े-बड़े कंडेंसर लगाया करते थे और फिर भी तीन जगह से पिक्चर मटकती थी। अभी देखा आपने, एक तिल मात्र क्या, एक तिल मात्र के सौ में हिस्से में भी नहीं मटक रही ना। ये एस एम पी एस का कमाल है। पावर सप्लाई कहाँ नहीं है दोस्तों। पावर सप्लाई का हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स में बहुत बड़ा महत्व है। लोग समझते नहीं है। लोग क्या समझते हैं पावर सप्लाई में, अरे वो मॉड्यूल लगा देंगे, वो गुट्टा लगा देंगे, समझ जाएंगे यार। पैनल का काम समझ में नहीं आया यार, पैनल का काम बता। अरे दादा, पैनल का काम जब समझ में आएगा जब पावर सप्लाई तेरे समझ में आएगी। पावर सप्लाई में होते कितने पार्ट्स हैं? मुश्किल से साठ सत्तर पार्ट्स होते हैं। उन पार्ट्सों की कार्यप्रणाली आप समझ जाइए, आप समझ जाएंगे, क्योंकि ये मॉसफेट आपको हर जगह मिलेगा, ये पी डब्ल्यू एम पल्स हर जगह मिलेगी और ये फीडबैक हमेशा मिलेगा। और ये जो आज इंडक्टर बन चुका है, एक इंडक्टर कॉइल जो होती है, ये आपको हर जगह मिलेगी। तो इसलिए मेरा इतना ही कहना है और मेरा समझाने का काम है आपको, आपकी समझ में ना आए और आज आपका पहला दिन है इसलिए ये इतनी बात मैं कर रहा हूँ। दोस्तों, कभी भी अपने आप को पूर्ण मत समझना और कम से कम जो हम बताएं उस बात को आप पांच बार रिपीट करना, आप मास्टर बनेंगे। क्योंकि हमारे डायग्राम ही ऐसे हैं कि आपको दिमाग हिला देंगे आपका। इतने सरल तरीके से बहुत मेहनत करके बनाई दोस्तों हमने। अब आपको ये सीधी तरीके से दिख रहा होगा, लेकिन हमने एक एक पार्ट्स को कैसे जमाया, कैसे बनाया, इसकी कल्पना आप नहीं कर सकते। तो आज की क्लास में इतना ही। कल मिलेंगे आपको एक शानदार session feedback plus power supply. तो आप भी अपनी अपनी तैयारी करके आया करो, ताकि जो हम आपको बताएं, सिखाएं, समझाएं, उसको आप पूरे तेईस घंटा मनन करना। दोस्तों, मैं आपसे ये चाहता हूं कि तीस घंटे आप हमें दें अपने परिवार के सपनों के लिए। एक घंटे बैठकर रोज अगर आपने मनन कर लिया तो एक घंटे में चार बार ये सर्किट आप समझ लेंगे। दोस्तों, क्लास को उपस्थित होकर देखें। <coughs> बहुत से लोग ऐसे हैं कि क्लास में हाजिर नहीं होते, कहते हैं अरे वो ठीक है हम देख लेंगे ना, पैसा डाल दिया ना। दोस्तों, मैं पैसे का भूखा नहीं हूँ, पैसा तो मेरी कुछ ज़्यादा बोल जाऊँ आगे पीछे घूमता रहता है। पैसे की बात नहीं है, पैसा तो जब से जीवन लिया तब से कमा ही रहा हूँ, कमाता ही रहूँगा। पैसे वाली बात नहीं है। बात यह है आपने काम कहाँ सीखा। आपको raj led lcd हमेशा याद आएगी। इसलिए आज बस इतना ही, कल के लिए फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। अपनी तैयारी करके आना। जय हिंद, जय भारत।
तो देखा आपने दोस्तों हमारा डायग्राम, हमारे पढ़ाने का अंदाज। तो निश्चित रूप से आप 30 दिन के अंदर एलईडी lcd के मास्टर बनेंगे। हमारा विश्वास मानना कि आप अपने आप को प्रूव कर पाएंगे कि हाँ, मैं led lcd का मास्टर हूँ। तो निश्चिंत रहें और अपनी सीट बुक करवाएं। हमारा हर एक तारीख को हमारा नया बैच चालू होता है। उस समय आपको सीट नहीं मिल पाती, जगह कम रहती है, इसलिए आप अभी से अपनी सीट बुक करवाएं और बेफिक्र होकर led lcd का काम सीखें, उसकी तैयारियां करें। जितनी जल्दी आओगे उतनी जल्दी पाओगे, इसलिए सीट बुक करवाएं। हमारा फ़ोन नंबर है चौहत्तर नवासी उनचास इकसठ तिरानवे। इसलिए आप सभी से अनुरोध है कि आप हमारा ये वीडियो देखकर तुरंत सीट बुक करवाएं और अपने आप को प्रूव करें। जय हिंद, जय भारत।